हेलो welcome guys, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम Types Of Accounting के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो बेसिकली थ्री Types के अकाउंट होते हैं। पहला अकाउंट होता है Personal अकाउंट, दूसरे अकाउंट Type है Real अकाउंट और तीसरा अकाउंट होता है Nominal अकाउंट। तो अब हम बात कर लेते हैं Personal अकाउंट के बारे में। Personal अकाउंट ऐसे अकाउंट को कहा जाता है जो किसी व्यक्ति या कंपनी से रिलेटेड होता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि वैसे अकाउंट जो किसी व्यक्ति या ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए होते हैं उन्हें हम Personal अकाउंट कहते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं हम Real Accounts के बारे में, जिन्हें हम वास्तविक खाते भी कहते हैं। Real अकाउंट ऐसे अकाउंट को कहा जाता है जो कोई भी वस्तु या संपत्ति से रिलेटेड होते हैं। हम Accounting के शब्दों में कहें तो कि ऐसे अकाउंट जो किसी वस्तु से रिलेटेड होते हैं या फिर किसी कर्जे से रिलेटेड होते हैं, उन Accounts को हम Real अकाउंट कहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं Nominal Accounts के बारे में। Nominal Accounts को हम नाम मात्र के खाते भी कहते हैं। Nominal अकाउंट आय और खर्चों से रिलेटेड होता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि यह लाभ और हानि से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रखता है। लाभ और हानि से रिलेटेड Accounts को ही हम Nominal Accounts कहते हैं। अब फाइनली हम बात कर लेते हैं Types Of account के बारे में कि कौन से अकाउंट ग्रुप्स में कौन से Accounts आते हैं। तो सबसे पहले हम नज़र डालते हैं Personal अकाउंट के ऊपर। Personal अकाउंट में आता है कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट व्यापार के मालिक का अकाउंट होता है और इस अकाउंट में व्यापार का मालिक जो भी पूंजी निवेश करता है उसकी इंफॉर्मेशन होती है। इसके बाद बात करते हैं हम ड्राइंग अकाउंट की। ड्राइंग अकाउंट भी व्यापार के मालिक का अकाउंट होता है, बट ड्राइंग अकाउंट में व्यापार के मालिक के खर्चों से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होती है, जो खर्चे उसने अपने खुद के यूज़ के लिए किए हैं या फिर फैमिली के लिए। इसके नीचे हमें देखने को मिलता है राम का अकाउंट। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल के लिए राम का नाम लिया है। यहाँ पे किसी भी व्यक्ति के नाम का अकाउंट है अगर, तो वह भी Personal अकाउंट के अंतर्गत आता है। इसके बाद कोई भी प्राइवेट कंपनी है, वो चाहे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो या कोई भी ट्रेडर्स कंपनी हो, यह भी Personal अकाउंट के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद नीचे आपको देखने को मिलते हैं बैंक अकाउंट। तो बैंक अकाउंट भी Personal अकाउंट के अंतर्गत आते हैं। अब चाहे वो bank account current bank account हो या फिर सेविंग बैंक अकाउंट हो, यहाँ पे हमने Personal अकाउंट के अंतर्गत जो भी Accounts आते हैं उन्हें हमने डिफाइन कर लिया है। अब हम बात कर लेते हैं Real Accounts की। तो Real Accounts में आता है कैश अकाउंट। इसी के नीचे देखने को मिलता है आपको फर्नीचर अकाउंट, ये फर्नीचर से रिलेटेड होता है। इसी के नीचे है मशीनरी अकाउंट, जो मशीन से रिलेटेड होता है। अगर आपने व्यापार के लिए कोई भी मशीनरी परचेस की है तो इसके लिए आपको मशीनरी अकाउंट क्रिएट करना पड़ता है। इसी के नीचे है बिल्डिंग अकाउंट, और बिल्डिंग अकाउंट भी आता है Real अकाउंट में।
साथ ही आपको देखने को मिलता है लैंड अकाउंट। लैंड अकाउंट भी Real अकाउंट के अंतर्गत आता है। अगर कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं, परचेज करते हैं, तो उस प्रॉपर्टी को आप लैंड अकाउंट में रख सकते हैं। इसी के नीचे देखने को मिलता है आपको व्हीकल अकाउंट। अगर आप अपने बिजनेस में कोई भी व्हीकल परचेज करते हैं तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको व्हीकल अकाउंट में देनी होती है। तो व्हीकल अकाउंट भी Real अकाउंट के अंतर्गत आता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं हम Nominal अकाउंट की। जैसा कि हमें पता है Nominal अकाउंट आय और खर्चों से रिलेटेड होता है। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे देखने को मिलता है इंटरेस्ट अकाउंट और इसी के नीचे देखने को मिलता है डिस्काउंट अकाउंट। अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट पे डिस्काउंट मिला हो या फिर आपने डिस्काउंट दिया हो तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको डिस्काउंट अकाउंट में फीड करनी पड़ेगी और डिस्काउंट अकाउंट Nominal अकाउंट का एक Type है। इसी के नीचे देखने को मिलता है कमीशन पे एंड रिसीव। तो अगर आप किसी भी प्रकार का कमीशन पे करें या फिर उसे रिसीव करें तो इस प्रकार के अकाउंट Nominal अकाउंट में आते हैं। इसी के नीचे देखने को मिलता है आपको वेजेस अकाउंट। वेजेस अकाउंट मजदूरी का अकाउंट होता है। अगर आपके यहाँ कोई भी मजदूर काम करते हैं तो उनकी सैलरी वगैरह पे करने के लिए आप वेजेस अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। वेजेस अकाउंट भी Nominal अकाउंट के अंतर्गत आते हैं। इसी के नीचे परचेस और सेल अकाउंट आता है, तो परचेस और सेल अकाउंट भी Nominal अकाउंट के ग्रुप्स में आते हैं। इसी के नीचे आपको देखने को मिलेगा सैलरी अकाउंट। सैलरी अकाउंट का यूज आप अपने एम्प्लॉयज को सैलरी प्रोवाइड करने के लिए कर सकते हैं और सैलरी अकाउंट भी Nominal अकाउंट के ग्रुप में आता है। इसी के नीचे आपको इंश्योरेंस अकाउंट देखने को मिलता है। सो इंश्योरेंस अकाउंट भी Nominal अकाउंट के अंतर्गत आता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.